So hey what's up guys, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत करता हूँ आप सभी का एक और फ्रेश कमाल एपिसोड में। तो आज हम लोग दोबारा से बात करेंगे Online Multiplayer Games की, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के अंदर लॉन्च हुए हैं। एंड हमेशा की तरह मैंने आज भी उन गेम्स को सीरीज में से हटा दिया है जो कि नए लॉन्च हुए थे बट उनका गेम प्ले एक्सपीरियंस टट्टी था।
चाचा, ये सवेरे सवेरे क्या मेरे को यही देखने का है क्या?
एंड एक और बात, सीरीज में आने वाले सभी गेम्स के अंदर आपको को-ऑप मल्टीप्लेयर का सपोर्ट देखने को मिलेगा। ये ऐसे गेम्स होते हैं जहां पर आप लोग अपने दोस्तों के साथ में एडवेंचर कर सकते हो, सर्वाइविंग वाली जर्नी पर जा सकते हो एंड साथ ही में गेम की स्टोरी लाइन को साथ में मिलकर कंटिन्यू कर सकते हो। एक लाइन में बताऊं तो ये सारे गेम्स काफ़ी मस्त एंड काफ़ी ज़बरदस्त होंगे, तो आप लोग इस वाले वीडियो को एंड तक देखना। फिलहाल आप लोग इस वाले वीडियो को लाइक कर दो एंड ऐसी हाई क्वालिटी गेमिंग सीरीज को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम इस वाले वीडियो को हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना। यहाँ पर से हम लोग अपनी वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं, सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं एंड बात करते हैं सीरीज़ में आने वाले नंबर वन गेम की। तो गाइस, हमारी सीरीज़ में आने वाला सबसे पहला गेम है टैक्टिक शॉट। इस गेम का डाउनलोडिंग साइज होगा एक सौ सरसठ एम बी एंड ये वाला गेम पूरी तरीके से ऑनलाइन है। ये वाला गेम ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के अंदर लॉन्च हुआ था एंड ये एक हाई क्वालिटी ग्राफिक्स वाला फर्स्ट पर्सन शूटर गेम है एंड इस गेम को आप लोग सी एस गो का लाइट वर्जन बोल सकते हो।
गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है।
ये वाला गेम काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है और इसे स्पेशली ऑप्टिमाइज़ किया गया है लो एंड डिवाइस के लिए। सभी शूटिंग गेम्स की तरह यहाँ पर भी आपको डिफरेंट गेम मोड देखने को मिलेंगे, जैसे कि death match, A W P mode, bomb operation and melee combat. यहाँ पर आप लोग अपने कैरेक्टर को ऊपर से नीचे तक पूरा कस्टमाइज कर सकते हो एंड आपके पास में डिफरेंट वेपन्स भी होंगे। जैसे हम लोग रोज एक ही तरह का खाना खा के बोर हो जाते हैं, वैसे ही एक मैप के अंदर हम गेमर्स के लिए खेलना पॉसिबल नहीं है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
इसलिए thanks to developer जिन्होंने गेम के अंदर काफ़ी सारे डिफरेंट मैप्स को भी ऐड किया है, जैसे कि dust, city, Arctic and construction area जिसका नाम है बिल्ड। एक लाइन में बताऊं तो ये वाला गेम काफ़ी तगड़े लेवल का है एंड इसे आप लोग चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पर से हम लोग अपने वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं सीरीज में आने वाले नंबर टू गेम की। सो गाइस, हमारी सीरीज का सेकंड गेम है स्टोरीज वन। इस वाले गेम का डाउनलोडिंग साइज होगा two hundred eighty M B and ये वाला गेम भी पूरी तरीके से ऑनलाइन है। प्ले स्टोर के ऊपर आपको ये वाला गेम अर्ली एक्सेस के लिए देखने को मिल जाएगा एंड पिछले वाले गेम की तरह ये भी एक को-ऑप मल्टीप्लेयर गेम है जहां पर आपको फर्स्ट पर्सन शूटर का सपोर्ट देखने को मिलता है। बेसिकली इस गेम के अंदर आपको सामने वाली टीम यानी कि अपोनेंट वाली टीम के बेस को हथियाना होता है।
मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का।
एंड इसके लिए आपको स्ट्रेटेजी बनानी होगी एंड सबसे ज़रूरी आपको टीम वर्क दिखाना होगा। ये एक मोबाइल स्टाइल का शूटर गेम है जहां पर आपको फाइव वर्सेस फाइव का बैटल सिस्टम देखने को मिलता है और इधर भी आप लोग अपने कैरेक्टर को डिटेल में कस्टमाइज़ कर सकते हो। आप लोगों ने काफ़ी सारे शूटिंग गेम्स को खेला होगा बट ये वाला गेम थोड़ा सा अलग है, इसलिए आप लोग इस वाले गेम को अपना एक ट्राई दे सकते हो। एंड इस सीरीज़ में बताए सभी गेम्स की डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर से हम लोग अपनी वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं सीरीज़ में आने वाले नंबर थर्ड गेम की। सो गाइस हमारी सीरीज में आने वाला नंबर थ्री गेम है स्काईफॉल चेजर्स। इस गेम का डाउनलोडिंग साइज होगा eight hundred thirty M B and ये वाला गेम भी पूरी तरीके से ऑनलाइन है। ये गेम ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर लॉन्च हुआ है एंड ये एक काफ़ी बढ़िया बैटल रॉयल गेम है जहां पर आप लोग को फास्ट पेस्ड गेम प्ले देखने को मिलता है एंड ये गेम साइंस फिक्शन वर्ल्ड के अंदर सेट है। जैसा कि आपको पता होगा एक मई को एपेक्स लेजेंड का शटर डाउन हो गया था एंड अभी के टाइम पर आप लोग एपेक्स लेजेंड को नहीं खेल सकते, बट स्काईफॉल चेजर्स एक काफ़ी अच्छा अल्टरनेटिव है एपेक्स लेजेंड मोबाइल का, तो आप लोग इस वाले गेम को खेल कर देख सकते हो। यहाँ पर आपको कंसोल लेवल की ग्राफिक्स क्वालिटी देखने को मिलती है और इस वाले गेम का मैकेनिज्म काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक है as compare to another game and सभी गेम्स की तरह यहाँ पर आपको डिफरेंट कैरेक्टर देखने को मिलेंगे विद यूनिक एबिलिटीज़। तो अगर आपको एपेक्स लेजेंड शटडाउन होने का थोड़ा सा भी दुख है तो आप लोग इस वाले गेम को ट्राई कर सकते हो। एंड अगर आपको फ्यूचर में कभी दोबारा से मेरे वीडियो देखने का मन करे एंड आपको मेरा चैनल ना मिले तो आपको एक और दुख होगा, इससे बढ़िया आप लोग अभी जाकर इस वाले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो यहाँ पर से हम लोग अपने वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं सीरीज में आने वाले नंबर फोर गेम की। सो गाइस हमारी सीरीज का जो फोर्थ गेम है वो कोई गेम नहीं है बल्कि वो एक इमोशन है। मैं बात कर रहा हूँ sky children of the light की। इस गेम का डाउनलोडिंग साइज होगा one point three G B and ये वाला गेम पूरी तरीके से ऑनलाइन है। वैसे तो ये वाला गेम ट्वेंटी ट्वेंटी में लॉन्च हुआ था, लेकिन अभी पंद्रह मई को हमें एक और नया अपडेट देखने को मिला है और बेसिकली ये एक रोल प्लेइंग एडवेंचर गेम है जहां पर आपको ओपन वर्ल्ड एनवायरनमेंट देखने को मिलता है। इस वाले गेम का साउंड ट्रैक और आसपास का एनवायरनमेंट आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाएगा, जैसा कि आप लोगों ने सपने में भी नहीं सोचा होगा। सभी गेम्स की तरह ये भी एक को-ऑप मल्टीप्लेयर गेम है जिसे आप लोग दोस्तों के साथ में या फिर सिंगल प्लेयर खेल सकते हो। एक ब्यूटीफुल एनिमेटेड किंगडम आपका वेट कर रहा है, तो इस वाले गेम को ज़रूर से ज़रूर से ट्राई करना। ये वाला गेम हमारी सीरीज़ का हाईली रिकमेंड गेम होगा। तो यहाँ पर से हम लोग अपनी वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं सीरीज़ में आने वाले नंबर फाइव गेम की। सो गाइस यार देखते ही देखते हम लोग अपनी सीरीज़ के एंड गेम पर पहुंच चुके हैं। तो हमारी सीरीज़ का पांचवा और आखिरी गेम है रिकरेंस को-ऑप। इस वाले गेम का डाउनलोडिंग साइज होगा वन जी बी एंड ये वाला गेम पूरी तरीके से ऑनलाइन है। ये वाला गेम ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के अंदर लॉन्च हुआ था एंड ये एक टैक्टिकल शूटर गेम है जहां पर आपको एज अ रेस्क्यू मेंबर इस वाले गेम को प्ले करना होगा। तो इस गेम के अंदर एक बड़ी सी गैंग होती है जिन्होंने कुछ लोगों को बंदी बना लिया होता है और आप एक रेस्क्यू मेंबर हो तो आपका काम है उन्हें बचाना। वैसे तो ये एक ऑनलाइन गेम है बट आप इस वाले गेम को ऑफलाइन भी खेल सकते हो। इस गेम के अंदर आपको काफ़ी सारे मिशंस कंप्लीट करने को मिलेंगे जो कि टोटली ऑफलाइन होंगे, लेकिन अगर आपको दोस्तों के साथ में रेस्क्यू करने के लिए जाना है तो फिर आपको अपना इंटरनेट कनेक्शन ऑन करना पड़ेगा।
ओवरऑल ये एक काफ़ी कमाल का को-ऑप मल्टीप्लेयर गेम है जिसे कि आप लोग ट्राई कर सकते हो। सो गाइस यहाँ पर मैंने आप लोगों को मल्टीप्लेयर सीरीज़ के पांचों के पांच गेम बता दिए हैं। टाइम आ चुका है सीरीज़ को यहीं पर एंड करने का। तो अगर आप लोग को ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को अभी जाकर लाइक कर दो एंड ऐसी कमाल की वीडियोस को फ्यूचर में देखने के लिए इस वाले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोग को सभी गेम्स की लिंक देखने को मिल जाएगी, तो आप लोग जाकर गेम को ट्राई कर सकते हो। आप लोग इन वाले गेम्स को एंजॉय करो। मैं आपसे किसी ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के अंदर दोबारा मिलता हूँ। तब तक के लिए आप सभी लोगों को बाय बाय।